हेलो फ्रेंड्स, एक और नई वीडियो में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। फ्रेंड्स, मेरा नाम है शाहिद। आज की इस वीडियो में हम आप लोगों को तीरे की कटिंग करना बताएंगे, यानी बैक Shoulder की कटिंग करना बताएंगे, वो भी चेस्ट के हिसाब से। जैसे आपके पास चेस्ट का माप है तो चेस्ट के माप से हमारा जो है बैक Shoulder की कटिंग किस तरह से की जाती है, क्या तरीका होता है। जैसे आप किसी बच्चे की shirt cutting कर रहे हैं या बड़ी shirt cutting कर रहे हैं या हैवी साइज की shirt cutting कर रहे हैं, तो इसमें हमारी जो बैक तीरे की कटिंग है वो किस तरह से की जाती है, क्या सही तरीका होता है बैक तीरे की कटिंग करने का, यानी Shoulder की कटिंग करने का। तो आज की वीडियो में हम आपको बहुत ही सरल तरीके से और बिल्कुल सिंपल तरीके से बताएंगे। तो आप हमारी इस वीडियो को पूरा देखिएगा, लास्ट तक देखिएगा, आपको एक ही बार में अच्छी तरीके से समझ में आ जाएगा। यदि दोस्तों आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं और जैसे आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें। यहाँ पर आपको बेस्ट से बेस्ट जानकारी दी जाती है बिल्कुल सिंपल तरीके से। और दोस्तों इसके साथ साथ आप हमारे सेकंड चैनल को भी सब्सक्राइब कर सकते हैं, वहां पर आपको लेडीज वीडियो मिलती है, तो उस चैनल का जो लिंक है आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। और फ्रेंड्स, जिस तरह से आप लोगों ने हमें इस चैनल पर सपोर्ट दिया है उसी तरीके से आप हमारे सेकंड चैनल पर भी सपोर्ट कीजिए। कितना भी हमारा चेस्ट है तो उस हिसाब से हम किस तरह से इसके बैक Shoulder को निकालते हैं, फिर हम इसमें मार्किंग करके दिखाएंगे किस तरह से हमारी इसकी मार्किंग होती है, फिर इसकी हम कटिंग करेंगे, कटिंग के बाद फिर हम इसको सेट कर कर भी दिखाएंगे आपको कि किस तरह से ये हमारा सेट होता है। तो फुल प्रोसेस बताएंगे हम आपको इस वीडियो में। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। बताया था कि हम आपको चेस्ट के हिसाब से बैक तीरे की कटिंग करना बताएंगे। तो बैक तीरे की कटिंग हमारी किस तरह से की जाएगी, तो जैसा कि आप देख रहे हैं हमने एक चार्ट लिया हुआ है, इस पर हमने जो है चेस्ट का माप लिख लिया हुआ है। चौबीस इंच से लेकर हमारे बयालीस इंच तक चेस्ट है, या जैसे आप इससे बड़े चेस्ट का बैक तीरा निकालना चाहें तो फार्मूला हमारा यही होगा, जिस तरह से हम आपको बता रहे हैं यही तरीके से हमारा जो है बैक का teera cutting किया जाएगा। तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं चौबीस चेस्ट की। तो चौबीस चेस्ट में हम क्या करेंगे, आठ का भाग करेंगे। जैसे आपको निकालना आता है तो आप क्या करेंगे, आठ या चौबीस, तो इस तरह से ये हमारा तीन इंच निकल कर आ गया और प्लस एक इंच हम इसमें प्लस करेंगे जो हमारा मार्जिन ऐड होगा, तो ये हमारा चार इंच निकल कर आ गया। तो इस तरह से हम निकाल लेंगे। और जैसे आपको निकालने में थोड़ी सी प्रॉब्लम होती है तो आप क्या करेंगे, इस तरह से कैलकुलेटर ले लेंगे, तो इससे आपका जो है बहुत ही सिंपल तरीके से निकल आएगा। तो जैसे आपका चेस्ट चौबीस इंच है तो चौबीस में हम बात देंगे आठ का, तो इस तरह से ये हमारा तीन इंच निकल कर आएगा। तो इस तरह से तीन इंच प्लस एक इंच हम मार्जिन ऐड कर लेंगे, ये चार इंच पर लगा लेंगे। अब दोस्तों बात कर लेते हैं, जब हम इसकी कटिंग करेंगे तो किस हिसाब से हमें मार्किंग करनी होगी कि हम बैक को बराबर काट रहे हैं तो कितना हमें teera cutting करना होगा और जैसे बैक को छोटा काट रहे हैं तो कितना इसमें हमें प्लस करना होगा। ये चीज़ अभी हम कटिंग के दौरान समझेंगे। तो सबसे पहले तो हम इसको निकाल लेते हैं। तो आप इस वीडियो को लास्ट तक देखिएगा, आपको अच्छी तरीके से समझ में आएगा। तो इसी तरीके से हम 26 इंच का निकाल लेते हैं। तो 26 में भाग करेंगे आठ का तो ये हमारा सवा तीन इंच का निकल कर आ जाएगा। तो इस तरह से सवा तीन इंच प्लस एक इंच हम इसमें मार्जिन का ऐड करेंगे तो ये हमारा सवा चार इंच निकल कर आएगा। इसी तरीके से ये हमारा अट्ठाईस का तो ये हमारा साढ़े तीन इंच निकल कर आएगा और प्लस एक इंच का मार्जिन हम इसमें ऐड कर लेंगे तो ये हमारा साढ़े चार इंच निकल कर आ जाएगा। तीस इंच का आठवां भाग करेंगे, यानी तीस में हम आठ का भाग देंगे तो ये हमारा निकल कर आएगा पौने चार इंच, तीन पॉइंट पचहत्तर। तो इस तरह से लिखेंगे, प्लस एक इंच का मार्जिन इसमें ऐड करेंगे और यहाँ पर जो हम टोटल कर लेंगे ये हमारा आ जाएगा चार पचहत्तर। इस तरह से अब बत्तीस चेस्ट का करेंगे तो बत्तीस चेस्ट में हम क्या करेंगे, आठ का भाग देंगे तो ये हमारा निकल कर आएगा आठ चौको बत्तीस, चार इंच प्लस एक इंच मार्जिन का, तो ये हमारा पाँच इंच निकल कर आ जाएगा। फ्रेंड्स इस तरह से हमने इसको निकाल लिया है। एक बार फिर से हम आपको समझा देते हैं। जैसे आपका 24 चेस्ट है, 24 में आप आठ का भाग करेंगे, यानी 24 को आठ भाग में हम डिवाइड करेंगे तो ये हमारा तीन इंच निकल कर आएगा, प्लस एक इंच का मार्जिन इसमें ऐड करेंगे तो ये हमारा चार इंच आ जाएगा। तो इस तरह से चार इंच और 26 का इसी इस तरह से हम करेंगे तो ये हमारा सवा चार इंच निकल कर आएगा और 28 का करेंगे तो ये साढ़े चार इंच आएगा, 30 का करेंगे तो पौने पाँच इंच और 32 का करेंगे पाँच इंच और चौंतीस का करेंगे तो सवा पाँच इंच और छत्तीस का करेंगे तो साढ़े पाँच इंच और अड़तीस का करेंगे पौने छः इंच और चालीस का छः इंच और बयालीस का सवा छः इंच। तो इस तरह से ये हमारा जो है बैक तीरा निकल कर आ जाता है। अब दोस्तों बात कर लेते हैं किस तरह से हम इसकी कटिंग करेंगे, क्या सही तरीका होता है कटिंग करने का। अब दोस्तों आपको अच्छी तरीके से निकालना आ गया होगा, लेकिन कटिंग करने का भी हमारा जो तरीका है उसको भी आपको समझना बहुत ज़रूरी है। यदि आप उसमें मिस्टेक कर देंगे तो आपका जो Shirt है वो बेकार हो जाएगी, तो उसको बहुत ज़रूरी है आपको सीखना। तो सबसे पहले हम इस तीरे की कटिंग करते हैं। तो फ्रेंड्स इस तरह से हमने ये Shirt ले ली है, तो इस Shirt की हमने फ्रंट पार्ट की और बैक पार्ट की कटिंग कर ली है। तो आपको अच्छी तरीके से दिखाई पड़ रहा होगा इसकी जो हमने बैक की कटिंग की हुई है बराबर से की हुई है। तो इसमें हम जो Shoulder लगाएंगे वो किस हिसाब से लगाएंगे, क्या तरीका होता है। जैसे हमने जो measurement के हिसाब से Shoulder निकाला हुआ है, यदि हम उसके हिसाब से इसकी कटिंग कर देंगे तो कई बार हमारा ऐसा होता है कि ये मिस्टेक भी हो सकती है। और जैसे फ्रेंड्स, जैसे आपने इस तरह से बैक को हाफ इंच छोटा काटा हुआ है या एक इंच छोटा का, काटा हुआ है, तो किस तरह से हम Shoulder की कटिंग करेंगे। तो फ्रेंड्स आपको ये बहुत ही अच्छी तरीके से देखना है, बहुत ही गौर से देखना है। दोस्तों जैसे आप यहाँ से बैक को बराबर काटते हैं तो आप क्या करेंगे, जिस तरह से आपने ये measurement निकाला हुआ है, जैसे आपने इस तरह से Shirt को कटिंग किया हुआ है, यहाँ से बिल्कुल बराबर मिलाकर कटिंग किया हुआ है या इससे थोड़ा सा एक सूत या दो सूत बड़ा बराबर काटा हुआ है, तो ये जो हमने जो measurement निकाला हुआ है इस तरह से हम तीरे की कटिंग करेंगे। बैक तीरे की हमारी जो है इस तरह से कटिंग होगी। और जैसे यहाँ से एक इंच आपने छोटा काटा हुआ है तो जो कटिंग है वो अलग तरीके से होगी। सबसे पहले तो हम यहाँ से मिलाकर जो है तीरा है उसकी कटिंग करेंगे, फिर हम आपको बताएंगे कि एक इंच छोटा है तो उसकी कटिंग किस तरह से करेंगे। तो चलिए दोस्तों वीडियो में लास्ट तक बने रहिएगा, आपको अच्छी तरीके से फुल नॉलेज मिलेगी। तो इस तरह से बैक Shoulder की कटिंग करने के लिए हमने ये कपड़ा ले लिया है। तो इस कपड़े को हम फोल्ड करके बिछा लेते हैं। इस तरह से हम डबल में बिछाएंगे। और जो हम तीरे की कटिंग कर रहे हैं तो तीरे का हमने जो है नाप लिया हुआ है, तो तीरा है हमारा 18 इंच। तो इस तरह से हम इसको डबल में फोल्ड करके बिछा लेते हैं। यहाँ पर देख लेना है आपको जो इसकी तीरे की लंबाई है वो आपकी आ जानी चाहिए। तो इस तरह से हम इसको बिछा लेंगे। बिछाने के बाद फ्रेंड्स क्या करेंगे, यहाँ से इस तरह से हम इसको रखेंगे। जैसे आपने बैक को बराबर काटा हुआ है तो ये जो हमारी Shirt है वो 40 चेस्ट की Shirt है, तो इसमें जो 40 चेस्ट की Shirt का जो हमारा तीरा लगेगा तो वो लगेगा 6 इंच का। तो छः, छः इंच हम किस तरह से मार्क करेंगे, तो इस तरह से हम इसको मिलाकर रख लेंगे। मिलाकर रखने के बाद दोस्तों हम क्या करेंगे, यहाँ से 6 इंच पर मार्क करेंगे। मार्क करने के बाद फ्रेंड्स आपको क्या करना है, यहाँ से इस तरह से सीधा कर देना है आपको। अब इस तीरे की लंबाई का निशान लगाएंगे तो तीरा है इसका 18 इंच, तो 18 का आप करेंगे 9 इंच प्लस इसमें हाफ इंच का मार्जिन इसमें ऐड कर लेंगे, क्योंकि जब हम तीरे को जोड़ते हैं तो बाजू में हमारा जो है मार्जिन चला जाता है, तो उसके लिए हमें ज़रूरी होता है, तो इसलिए हम यहाँ से मार्क कर लेंगे। नीचे से भी आपको मार्क करना है तो यहाँ से सीधा सेंटर पर मार्क करेंगे। अब दोस्तों बात कर लेते हैं, यहाँ से सीधा हमने मार्क किया हुआ है 6 इंच पर। इसी हिसाब से आप मार्क कर सकते हैं, जैसे आपका जो चेस्ट है 36 इंच है तो इस हिसाब से आप 5.5 इंच पर मार्क करेंगे, 30 इंच है तो पौने पाँच इंच पर मार्क करेंगे। अब दोस्तों यहाँ से क्या करेंगे, इसका जो बैक का हाला डाउन करेंगे वो हम डाउन करेंगे 2 इंच इस तरह से। और यहाँ से जो मार्क करेंगे तो यहाँ से जो हमारा मार्क किया जाता है सीने के बारहवां हिस्सा कर कर हमारा मार्क किया जाता है। तो यहाँ से हम एक दो सूत कम करके ही मार्क करते हैं, क्योंकि पूरा कर देंगे तो कई बार ऐसा होता है हमारा हाला बड़ा हो जाता है, तो हमारा जो कॉलर है वो सही से अटैच नहीं हो पाता है, इसलिए हम थोड़ा सा कम ही मार्क करते हैं यहाँ पर चौड़ाई पर। तो इस तरह से हम यहाँ पर मार्क करेंगे। मार्क करने के बाद फ्रेंड्स हमें क्या करना है, यहाँ से जो हम फ्रंट पार्ट में जितनी भी आपने कंधी को डाउन किया हुआ है वहाँ से आप दो सूत और ज़्यादा ऐड कर लेंगे। यहाँ से जैसे फ्रंट पार्ट में आपने डेढ़ इंच डाउन की है तो यहाँ से पौने दो इंच डाउन करेंगे। तो यहाँ से इस तरह से हम इसको डाउन कर लेते हैं इस तरह से। इस तरह से मार्क करने के बाद दोस्तों इसकी हम कटिंग कर लेते हैं। तो इस तरह से हमने इसकी कटिंग कर ली है। एक बार हम यहाँ से तीरे की चौड़ाई नाप कर देख लेंगे तो ये हमारी चार इंच आ रही है और टोटल जो है हमारी छः इंच आ रही है। अब दोस्तों एक बार हम इसको मिलाकर देखते हैं कि ये हमारा तीरा जो है सही बैठ रहा है कि नहीं बैठ रहा है। तो यहाँ से हम क्या करेंगे, इस तरह से इसको रखेंगे। रखने के बाद दोस्तों हमें यहाँ से इसको मिलाना है तो हम यहाँ से इसको हाफ इंच ऊपर की तरफ चढ़ा लेंगे क्योंकि इतना हमारा जो सिलाई में है अटैच होगा। तो इस तरह से हम इसको चढ़ा लेंगे। चढ़ाने के बाद फ्रेंड्स क्या करेंगे, इस तरह से हम इसको रखेंगे और यहाँ से इस तरह से हम इसको फोल्ड करके मिलाकर रख लेते हैं। तो फ्रेंड्स इस तरह से ये हमारा यहाँ से इसको अच्छी तरीके से हम मिला लेते हैं जिससे आपको अच्छी तरीके से समझ में आ जाए। तो यहाँ पर भी हम हाफ इंच चढ़ाएंगे तो इस तरह से, और यहाँ से जो है हमारा ये बढ़ रहा है तो यहाँ से हम हल्का सा इसको छांट देंगे। तो इस तरह से ये हमारा सेट हो जाता है। यदि आप बैक की कटिंग यहाँ से कर रहे हैं, यहाँ से बैक की कटिंग कर रहे हैं, तब आप इस तरह से कटिंग करेंगे Shoulder की, तो आपका जो Shoulder है बिल्कुल सही बैठेगा। अब जैसे आप यहाँ से एक इंच छोटा shoulder cutting कर रहे हैं तो उसको हम किस तरह से काटेंगे, यदि आप इस तरह से उस Shoulder में कटिंग कर देंगे तो ये जो Shoulder है आपका छोटा पड़ जाएगा और Shoulder बेकार हो जाएगा। तो अब हम क्या करेंगे, तो उस Shoulder की हम कटिंग करना बताएंगे आपको। तो इसको हम साइड में रख लेते हैं। तो इस तरह से हम कपड़े को लेंगे, तो कपड़े को हम इस तरह से फोल्ड में बिछाएंगे, डबल फोल्ड करेंगे और सबसे पहले हम एक नीचे से मार्क करेंगे। यहाँ से आपको मार्क करना है। अब दोस्तों बात कर लेते हैं, जैसे हमने एक इंच बैक को छोटा काटा हुआ है तो आपको क्या करना है, जो जैसे आप 40 चेस्ट की shirt cutting कर रहे हैं तो इसमें जो हमने 40 का किया हुआ था ये हमारा 6 इंच निकल कर आया है। तो 6 इंच में आप क्या करेंगे, जैसे एक इंच आपने बैक को छोटा कटा हुआ है तो 6 इंच प्लस एक इंच इसमें और प्लस करेंगे। तो यहाँ से जो हम मार्क करेंगे 7 इंच पर मार्क करेंगे, इस तरह से 7 इंच पर मार्क करेंगे और इसको हम यहाँ से सीधा कर लेंगे। दोस्तों इस तरह से मार्क करना है। अब इसी तरीके से हम लंबाई का निशान लगाएंगे। तो इसका जो तीरा था 18 इंच था, तो 18 का आप करेंगे 9 इंच प्लस हाफ इंच का मार्जिन इसमें ऐड करेंगे। दोस्तों उम्मीद है कि आपको ये वीडियो जरूर पसंद आएगी। अब इसका जो हाला डाउन करेंगे, इस वाले पार्ट से हम यहाँ से हाला डाउन करेंगे 2 इंच और यहाँ से जो हमने मार्क बताया है वो सीने का बारहवां हिस्सा करके ही लगाया जाता है।
अब यहाँ पर जो आपने फ्रंट पार्ट की जो कंधी डाउन की हुई है, जितनी भी आपने कंधी को डाउन किया है उससे आप दो सूत इसमें और ऐड कर लेंगे। तो यहाँ पर इस तरह से हम मार्क कर लेंगे और इस तरह से इसमें हम शेप दे देंगे इस तरह से। इस तरह से शेप देने के बाद फ्रेंड्स इसकी भी हम कटिंग कर लेते हैं। तो फ्रेंड्स इस तरह से इसकी हमने कटिंग कर ली है। अब इसको भी हम मिलाकर देखते हैं इस तरह से। तो ये तो हमने एक इंच जैसे हमने बैक को छोटा काटा हुआ है तो उसमें हम इस इस तरह से बैक को काटेंगे और जैसे हमने बैक को बराबर काटा हुआ है तो इस वाले Shoulder की हम कटिंग करेंगे। तो इस Shoulder में जो हमारा फ़र्क है वो एक इंच का फ़र्क है, यहाँ से एक इंच का फ़र्क है, क्योंकि ये जो हमारी Shirt है, Shirt की जो बैक है तो बैक जो है हमारी ऊपर से बिल्कुल बराबर है कंधी से। इस तरह से जो हमने बैक कट की हुई है तो इस तरह से हमारी आ रही है। अब जैसे एक इंच हम इसको कम कर देते हैं, यहाँ से यहाँ से एक इंच कम कर देते हैं। इस तरह से हम एक इंच इसको कम करते हैं तो इस तरह से हम इसको फोल्ड करके रख लेते हैं, इसको कट नहीं करेंगे। तो आपको हम समझाने के लिए इस तरह से फोल्ड करके रखते हैं। रखने के बाद फ्रेंड्स क्या करेंगे, इस वाले तीरे को हम लेंगे जो हमने एक इंच छोटा काटा हुआ था, यानी एक इंच जो हमारी बैक है उसको छोटा काटा हुआ था, तो इस तरह से, और तीरे को हम एक इंच प्लस करके काटेंगे और इसके ऊपर हम हाफ इंच इस तरह से चढ़ाकर रखेंगे, क्योंकि जब हमारा अटैच होता है तो हाफ इंच हमारा मार्जिन में चला जाता है। और इसको हम इस तरह से रखेंगे। रखने के बाद हम यहाँ से इस तरह से इसको यहाँ पर लगाएंगे। तो फ्रेंड्स इस तरह से ये हमारा अच्छी तरीके से सेट हो जाता है। तो फ्रेंड्स जैसा कि हमने आपको बताया कि इस तरह से हम तीरे को कटिंग कर लेंगे। तो बैक का तीरा जैसे हमने बैक को बराबर काटा हुआ है तो क्या करेंगे, ये वाला हम teera cutting करेंगे जो हमने फार्मूला निकाला हुआ है, तो इस हिसाब से तीरे को कटिंग करेंगे। और जैसे ही हमने बैक को एक इंच छोटा काटा हुआ है तो हमने इससे जो बड़ा वाला तीरा कट किया हुआ था उसकी कटिंग करेंगे। अब दोस्तों एक बार हम टेम्परेली आपको उस तीरे को जोड़कर दिखाते हैं कि किस तरह से उस तीरे को हमारे बॉडी में जोड़ा जाएगा। तो टेम्परेली हम आपको जोड़कर दिखाते हैं सिर्फ समझाने के लिए। तो इस तरह से फ्रेंड्स हमने उस तीरे को जोड़ दिया है। तो फ्रेंड्स एक बार हम यहाँ से आपको दिखा देते हैं, ये जो हमने मार्जिन इतना निकाला हुआ है ये हमने एक इंच मार्जिन निकाल दिया है, क्योंकि यहाँ से हमने आधा इंच मार्जिन, एक इंच मार्जिन छोड़ा हुआ था, ऊपर से निकाल दिया था, क्योंकि ये हमारी जो बैक है बराबर कटी हुई थी। तो हमने यहाँ से एक बार हम आपको फिर से मिलाकर दिखा देते हैं। आप लोग ये सोच रहे होंगे कि हमने इस बैक को कम काटा हुआ है, तो इसलिए तो यहाँ से हम एक बार इस तरह से मिलाकर दिखाते हैं।
यहाँ से इसका Armhole मिलाकर दिखा देते हैं, जिससे आपको समझ में आ जाएगा कि जो हमारा जो बैक है वो बिल्कुल बराबर कटी है कि छोटी है। तो इस तरह से देखिए दोस्तों, हमारी जो बैक है बिल्कुल बराबर कटी हुई है। तो ये जो हमारा मार्जिन है वो बिल्कुल बराबर वाला है। तो हमने यहाँ से इस मार्जिन को इतना निकाल दिया है और यहाँ से आधा इंच का मार्जिन लेकर इस तरह से इसको ज्वाइंट कर दिया है और यहाँ से भी आधा आधा इंच मार्जिन लेकर इसको ज्वाइंट कर दिया है। अब दोस्तों इसको एक बार हम सही से फोल्ड करके बिछा लेते हैं, कंधी तोड़कर किस तरह से ये हमारा आएगा। तो यहाँ से इस तरह से हम इसको पकड़ेंगे, नीचे से इस तरह से हम पकड़ेंगे, यहाँ से इस तरह से, और यहाँ से Armhole से इसको पकड़ेंगे और यहाँ से इस, इसको अच्छी तरीके से बिठा देंगे, इस तरह से बिठा लेंगे। तो दो, दोस्तों देखिए ये जो हमारी कंधी है एकदम अच्छी तरीके से टूट गई है। जो हमारा Shoulder है वो एकदम अच्छी तरीके से परफेक्ट कटिंग हुआ है। इसी तरीके से आप किसी भी चेस्ट की कटिंग कर रहे हैं तो आप इस तरह से कटिंग करेंगे। जैसे आप बैक को बराबर काटते हैं तो इस फार्मूले के हिसाब से इस तीरे को कटिंग करेंगे और एक इंच छोटा काटते हैं तो जो हमने एक इंच प्लस करके जो दूसरा तीरा कटिंग किया हुआ था उस हिसाब से इसकी कटिंग करेंगे। जैसे आप चाहें तो इस तीरे को भी हम जोड़कर दिखा देते हैं आपको। तो इस तीरे को हम खोल लेते हैं और इस तीरे को हम एक बार आपको लगा कर दिखा देते हैं ये हमारा तीरा किस तरह से आएगा। देखिए दोस्तों इस तीरे को हमने इस तरह से खोल लिया है। ये हमारा चौड़ा वाला तीरा है जो हमने एक इंच ज़्यादा काटा हुआ था, यानी बैक हमने एक इंच छोटी काटी हुई थी और तीरे में हमने एक इंच मार्जिन प्लस किया हुआ था। ये छोटा वाला है। अब इसको हम जोड़ कर दिखाते हैं। इस फार्मूले से तो हमारी जो कंधी है बिल्कुल सही आ रही है, तीरा तीरा हमारा जो है बिल्कुल सही कटिंग हुआ हुआ है। अब दोस्तों इसमें जो हमने teera cutting किया हुआ था, जो फार्मूले के हिसाब से निकाला हुआ था, उसमें हम क्या करेंगे, यहाँ से तीरे को जोड़ेंगे, क्योंकि इसकी जो हमने कंधी है ऊपर से जो कटिंग की हुई थी बराबर मिलाकर, तो हम यहाँ से इसको रखेंगे और इसको जोड़कर दिखाते हैं। तो फ्रेंड्स इस तरह से हमने दूसरे तीरे को अटैच कर लिया है। अटैच करने के बाद इस तरह से ये हमारा आ गया है। ये जो है कम चौड़ा वाला हमारा तीरा है, इसको हमने बराबर काटा हुआ था वो वाला है। तो यहाँ से भी हम इसको Armhole मिलाकर रखेंगे, यहाँ से इस तरह से इसका भी हम Armhole मिलाकर रखेंगे। और इसको भी देखिए दोस्तों हमारा जो बराबर है बिल्कुल बराबर आ रहा है। तो फ्रेंड्स इस तरह से आपको तीरे की कटिंग करनी है। तो फ्रेंड्स आपको अच्छी तरीके से समझ में आ गया होगा। यदि आपको कहीं पर भी कोई डाउट है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें, हम कोशिश करेंगे कि आपकी मैसेज का रिप्लाई जल्द से जल्द दे सकें। तो फ्रेंड्स आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए दीजिए इजाज़त। Thanks for watching.